समझना। आपकी निर्विरोध भक्ति होनी चाहिए, वो आपके अंदर होनी चाहिए। हाँ, मिलने जुलने में राधे राधे कह दिया, मगर वो भक्त बने, ये बात आप शायद कम समझ पा रहे हो। आप भक्त बन जाओ, वो आराध्य देव हैं, तो सिद्धांत सही हो जाएगा। फिर आपके रोम रोम का ऐसा प्रभाव होगा कि जो आप चाहते हैं ना, वो हो जाएगा। भक्त हृदय की एक एक वृत्ति समाज का मंगल करती, वास्तविक वो बोले ना बोले, वो देखे ना देखे, उनके जो आंतरिक परमाणु निकल करके प्रकृति को मंगल करते रहते हैं। जैसे एक गांव में एक पापी दुष्ट आत्मा रहता हो, हिंसक, तो पूरा गांव निंदनीय हो जाएगा, नहीं हो जाएगा? और उस गांव में रहते हो क्या, वो जो गुंडा रहता है, जो कत्ल करता है, एक आदमी के नाम से उस गांव की पूरी छवि बर्बाद हो जाएगी और उस मोहल्ले में अशांति पैदा हो जाए। अगर एक धर्मात्मा और भक्त इसी वेश में जैसे हो आप, तो आपके आसपास का वातावरण, आपका परिवार, आपके विद्यार्थी अपने आप आपके परमाणुओं से प्रभावित। बिना परमाणु के वचन से बात नहीं बनेगी। वचन से खूब पर उपदेश करते हो, अंदर से हम खुद गड़बड़ है, तो पाई भर अंतर नहीं पड़ेगा किसी के ऊपर। केवल नौटंकी में जैसे रोल होता है ना स्वांग, बस वो केवल होता रहेगा, अंतर नहीं पड़ेगा ना तुम में ना सामने वाले में। अगर आप अपनी ठसक में है ना, तो आप चाहो या ना चाहो प्रभाव पड़े। इत्र किसी से फोड़ दो तो सुगंध अपने आप ना चाहने पर भी सबकी घ्राणेंद्रिय में पहुंच जाएगी। ऐसे ही आप हृदय से राधा राधा जप रहे हो तो आपका प्रभाव अपने आप पड़ जाएगा। पर ये।